हेलो दोस्तों, जो आरआरसी मुंबई है इस जोन के कट ऑफ दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों एकदम ही कम जाने वाली है दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिए तभी समझ में आएगी। दोस्तों अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आप लोग फिजिकल की तैयारी यानी PET की तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि टाइम नहीं मिलेगा। 10 से 15 दिन में दोस्तों आपकी आंसर की आ जाएगी और इसी के 10-15 दिन बाद दोस्तों आपका जो रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अब स्टार्ट करें। सबसे पहले मैं दोस्तों आपको बता दूँ कि दोस्तों आप लोग सभी लोग जानते हैं कि 2022 की हम लोग कट ऑफ जानेंगे। 2018 में पहले जान लेते हैं कितने फॉर्म फिलअप हुए थे। तो 2018 में करीबन साढ़े बारह लाख फॉर्म फिलअप हुए थे दोस्तों मुंबई में, ठीक है। और पोस्टें टोटल थी दोस्तों 4625 पोस्टें थी और पर सीट कंपटीशन था दोस्तों कितने का, 225 लड़कों का कंपटीशन था। एक सीट के लिए 225 लड़के लड़ रहे थे। पिछले बार अच्छा खासा एग्जाम भी दिया है लड़कों ने। तो पिछले पिछली बार जब इतना कंपटीशन था तो दोस्तों कट ऑफ कितनी गई है, जनरल की गई थी अड़सठ और ओबीसी की तिरसठ और एससी की अंठावन और एसटी की तिरपन। कट ऑफ ये 2018 में गई थी दोस्तों ये कट ऑफ, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों बात करें 2019 में, तो आप लोग यहाँ पे 2019 देख पा रहे हैं। तो 2019 की बात करें तो यहाँ पे दो जगह से वैकेंसी निकली थी मुंबई मुंबई में आपकी, एक डब्ल्यू आर से निकली थी, एक सी आर से निकली थी, ठीक है। तो डब्ल्यू आर की बात करें दोस्तों तो इसमें करीबन नौ लाख नब्बे हज़ार चार सौ सत्तर फॉर्म फिलअप हुए हैं। और फिर इसके बाद दोस्तों आप पोस्टें हैं टोटल दस हज़ार और सात सौ चौंतीस, ठीक है। फिर इसके बाद बात करें दोस्तों बात करें यहाँ पे दोस्तों कि पर सीट कंपटीशन कितना है, तो बानवे लड़कों का पर सीट कंपटीशन है। और इधर बात करें सी आर वालों की तो टोटल फॉर्म नौ लाख सात हज़ार तीन सौ नब्बे पड़े थे और टोटल जो पोस्टें थी तो नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस पोस्टें थी, कंपटीशन संतानवे का है। तो आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे कंपटीशन है दोस्तों दो सौ पच्चीस का और यहाँ पे कंपटीशन है बानवे का, यानी कह दें तो करीबन ढाई डेढ़ गुना कंपटीशन कम हो गया है यहाँ आके। अब डेढ़ गुना में भी दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं कि पचास परसेंट कैंडिडेट पेपर दे रहे हैं, तो इसका आधा अगर कर देंगे तो आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, पैंतालीस छियालीस, यानी छियालीस लड़कों का कंपटीशन दोस्तों हो जाएगा एक सीट के लिए। छियालीस लड़कों को आप लोग को आ, मतलब आ, क्या करना है, क्वालिफाई करना है। अब छियालीस में दोस्तों तीन गुने लड़के बुलाए जाएंगे, ठीक है। तो अब छियालीस में दोस्तों आपको क्या करना है, इसका अब मान लीजिए कि छियालीस लड़कों का कंपटीशन है और टोटल फॉर्म इसके आधे कितने हो जाएंगे, पैंतालीस सौ, ठीक है, सॉरी चार लाख पचास हज़ार अगर देख लें, ठीक है, चार लाख पचास हज़ार देख लें तो इसका भी अगर हम लोग देखें तो वैकेंसी है ग्यारह हज़ार मान लेते हैं, ठीक है। तो ग्यारह तिया तैंतालीस, सॉरी ग्यारह तीन तैंतीस, यानी तैंतीस हज़ार लड़कों को पास किया जाएगा इसमें, आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। तैंतीस हज़ार लड़कों पास किए जाएंगे फिजिकल के लिए। तो इसका मतलब है कि आप लोगों को बहुत ही कम कंपटीशन है यहाँ पे। अगर आप लोगों के अच्छे खासे आपने कर आए हैं। फिर इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे देखते हैं कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं कि हर अटेम्प्ट वहाँ पे कितना रहा है, अटेम्प्ट रहा है दोस्तों पैंसठ से सत्तर, पैंसठ से सत्तर अटेम्प्ट करके आ रहे हैं लड़के। क्या करके आ रहे हैं, अटेम्प्ट करके आ रहे हैं, सही नहीं है, करके आ रहे हैं। अब मैं मैंने बहुत सारा एक्सपीरियंस है और मैंने देखा भी है, बहुत कई सारे एग्जाम भी मैंने निकाले हैं, तो मैं जानता हूं कि अगर बहुत एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ कहें तो फिर भी दस क्वेश्चन बड़े आराम से हम लोगों के गलत हो जाते हैं। तो इसमें अगर दस घटा भी देंगे आप लोग तो सत्तर वाला पैंसठ में आ जाएगा और उसमें दोस्तों तीन नंबर आ जाएंगे तो उसके साठ बासठ नंबर बनेंगे। अब पैंसठ वाला पचपन में आ जाएगा, ठीक है, पचपन में अगर तीन नंबर तो बावन, यानी पचास बावन, बावन से पचपन के बीच में लड़के नंबर ला रहे हैं। कितने दोस्तों, पचपन से बावन के बीच में ही लड़कों के नंबर आ रहे हैं, ज़्यादा नहीं आ रहे हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि पिछले बार क्या हुआ था, पंद्रह से बीस मार्क्स हर लड़के के बढ़े हुए थे, ठीक है, पंद्रह से बीस नंबर हर लड़के के बढ़े, मेरे भी बीस नंबर बढ़े थे, ठीक है। तो इसमें दोस्तों अब आप लोग जान देख पा रहे हैं कि यहाँ पे गई थी अड़सठ कट ऑफ गई थी जनरल की, तो अड़सठ में अगर बीस माइनस कर दिया जाए, अड़सठ में अगर हम लोग बीस माइनस कर दें तो दोस्तों क्या बचेगी, आप लोग देख लीजिए, आप ही देख लीजिए, ठीक है, यानी अड़तालीस बन रही है। क्या पिछले के अकॉर्डिंग भी देख लें तो अड़तालीस कट ऑफ बन रही है दोस्तों, क्योंकि हर लड़के के नॉर्मलाइजेशन में पंद्रह से बीस मार्क्स बढ़े। तो अगर पैंतालीस भी नहीं हम देखते हैं, थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं कि थोड़ा ज़्यादा कम ना हो, ठीक है, तो आप लोग देख पा रहे हैं अगर कट घटाने के बाद भी देखें तो जनरल की पचपन से साठ के बीच में जाएगी और ओबीसी की पचास से पचपन के बीच में, एससी की पैंतालीस से पचास और एसटी की चालीस से पैंतालीस के बीच में दोस्तों जाएगी। गारंटी के साथ कहता हूँ दोस्तों इतनी ही कट ऑफ जाने वाली। अगर आप लोगों के इतने मार्क्स बन रहे हैं तो आप लोग वेट मत करिए, वेट मत करिए, आप लोग फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि टाइम नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन, और दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए आप किस जोन के हैं, किस जोन के बारे में कट ऑफ जानना चाहते हैं, तो वो भी वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स कमेंट करना, दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि अगर कोई भी अपडेट होती है तो आपको सबसे पहले मिल सके। तो थैंक यू, जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।